है यह लो माय यूटूब फ्रेंज्ट आइम पुंडमा सिंग मैं हूं पुंडमा सिंग और मैं करती हूं टैरो काड रीडिंग तो अवकॉर्स आज पर एक नया पिकर काड रीडिंग लेकर के आई हूं अगर आप मेरे चैनल पर पहले से आते हो तो नमस्कार स्वागत है आप का अमारे चैनल पे जांब के यर काक confirmation अगरा आप में सब्सक्राइबर हो तो थाइन्क यू फर सब्सप्राइबिंग तो माय SYمनल और मेरे उपर इतना यह रखने के लिए और मेरे चैनल पे बैक तो बैक आने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो आप सब्सक्राइब करो हमारे वीडियो को लाइक करो और शेयर करो शायद आपके और मेरे वज़े से किसी की हेल्प हो जाए तो आज का जो पिकर का टॉपिक है वो यह है कि आपके लाइफ में ट्रू लव कब आएगा यानि आपके लाइफ में आपको कब सच्चा प्यार मिलेगा अब बहुत सारे लोग जो हैं वो इस वरी में रहते हैं कि क्या उन्हें कभी लाइफ में कभी ट्रू लव मिलेगा या नहीं मिलेगा या वो अगर उनके लाइफ में बहुत सारा पेइन रहता है बहुत सारे relationships उनके fail हुए रहते हैं, तो कहीं न कहीं वो मन से बहुत ज़ादा निराश हो जाते हैं, और उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें शायद कभी true love नहीं मिलेगा, उन्हें कभी कोई ऐसा नहीं मिलेगा, जो उन्हें समझ सके और उन्हें understand कर सके, तो जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको आपका true love कब तक मिलेगा इन केस अगर आपके साथ वो इनसान है तो क्या वो आपके true love है या नहीं यह भी मैं आपको explain करने की कोशिश करूँगी तो यहां पर रखें हैं तीन पाइल रेट ब्लू एंड ब्लाट तो आपको कि आप अपने तीन पाइल में से किसी एक पाइल को select करो मैं आपको यहां पर time देती हूँ है आप select करो अगर आप extra time जाते हो तो video pause करके भी अपने पाइल को select कर सकते हो at the same time यह reading कोई भी सुन सकता है किसी भी एज के लोग सुन सकते हैं कोई भी सुन सकता है अगर आप married हो अपने divorce ले लिया अगर आप single हो अगर आप current relationship में हो या आपका separation चल रहा है कोई भी इस video को सुन सकता है और find out कर सकता है कि उनके life में actually true love कब नौक करेगा okay कब आएंगे वो लोग आपके जिन्दगी में okay तो यह reading है में मैं भी सुन सकते हैं और the females भी सुन सकती है विमन भी सुन सकती है तो सारे ही लोगों के लिए है लड़कों के लिए भी है लड़कियों के लिए विए सब के लिए okay तो आपको time देती हुँ आप अपना file select कर लो फिर हम अपनी reading स्टार्ट करेंगे तो आहां होगे अपने अपना पाइल एक्थ कर लिया होगा तो चलिए हम अपने रीधिंग के तरफ स्टाट करते हैं सबसे पहले ड़ल फे ब्लू ठाइल ब्लाक पाइल कि देखते हैं कि यह यह वाले लोगों के लिए इसांड वाले पॉले और चुन है आपके लाइफ में कोई बिग चेंज आने वाला है जहां तक मैं देख पारी हूं कोई बहुत ही बड़ा चेंज है जो आपके लाइफ में आने वाला है जिससे आपको अभी बहुत पॉजिटिविटी मिलने वाली है तो जहां तक उनके आने की बात है तो जिन लोगों ने रेड़ पाइल स्लेक्ट किया है तो मुझे लगता है आपके लाइफ में और वन इयर के अंदर मतलब एक साल के अंदर ये पॉसिबिलिटी है कि आपको ट्रू लव मिलेगा और आप ट्रू लव के इंकाउंटर में आओगे मतलब कुन से आपकी मुलाकात होगी ट्रस्ट मी ये जो चेंज आपके लाइफ में आने वाला है ये बहुत ही पॉसिटिव है और बहुत ही अमेजिंग है तो अभी तक जो कुछ भी problems आपके life में आई हैं, जो कुछ भी issues आपके life में आए हैं, वो कहीं ना कहीं मुझे आगे जाके sort out होते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि अब जो आपका situation है, वो बहुत जादा change करेगा, बहुत चीज़ें सही होंगी और बहुत जादा amazing changes आएंगे, positive changes आएंगे, जिनका weight आपने बहुत time से किया है अपने life में कहीं ना कहीं ये जो circle है वो घूम के आपके ही पास आने वाली है, आपको बस थोड़ा open रहना है, आपकी destiny change होने वाली है, आपका soulmate, ये card मुझे ये बता रहा है कि आपको आपका soulmate मिलने वाला है, ये आपके life का ऐसा moment होने वाला है, जो बहुत decisive moment होगा, जहाँ पे कि हमेशा के लिए change हो जाएगी, और ये positive change के तरफ जा रहा है, ये negative change के तरफ नहीं जा रहा है, तो in coming time आपकी जो luck है, आपकी जो destiny है, वो increase करने वाली है, and of course, इसमें बहुत सारे betterments आने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ें अच्छी होने वाली है, आपको अच्छा महसूस हो आप चीज़ों को अपने हिसाब से control कर पाओगे, अब आपको जो एक negative force होती है, जहां पर की बहुत सारा manipulation होता है, बहुत सारी issues होते हैं, बहुत time से आप कहीं न कहीं अपने good karma's का wait कर रहे थे कि कब वो आपके life में result show करेंगी, तो of course, आने वाले कुछ time में ये good result show करेंग positive changes आपके life में आएगा, तो changes जब कभी आते हैं तो कभी-कभी existing situation में positive changes आने के बावजूद भी कभी जब change आता है, तो change के साथ adapt करना, adjust करना या उसे recognize करना at times मुश्किल हो जाता है, तो अभी मैंने आपको अभी से बता दिया है, तो आप इस change को adapt करने की कोशिश करें, और जादा caring रहने की कोशिश करें, और जादा focused रहने की कोशिश करें, कोशिश करें कि आपके हाथ से कोई भी ऐसा मौका ना निकले, जहां पे कि आप उस इंसान जो आपके life में आ रहा है, उसको कहीं आप miss ना कर दो, जहां पे भी आप जाओगी, इस relationship को ले करके, trust me वो एक beautiful जगा होगी, वो एक ऐसा जगा होगा, जहां पे कि आप किसी इंसान के बारे में care कर सकते हो, अपने self को दिखा सकते हो, मुझे ऐसा लग रहा है, यह जनरल रीडिंग है, ज़रूरी नहीं है कि सारे लोगों को एक साल कहीं अंदर मिले, किनी को six months, किनी को one and a half years भी लग सकत क्योंकि जिसके सामने आप इतना जादा open up कर सकते हो, जिसके सामने आप अपना true nature दिखा सकते हो, जिसके साथ आपका जो relationship है वो एक higher level पे जा रहा है, वो कहीं ना कहीं आपका true love ही है, और possible है कि आपकी इनसे marriage भी हो सकती है, तो congratulations, बहुत ही अच्छा omen है यह, आप लोगो को बिना judge किये, बिना एक दूसरे पे doubt किये, आप एक दूसरे पे rely कर सकते हो, बहुत ही harmony होगी इस relationship में, बहुत ही love होगा, care होगा, concern होगा, और अभी तक जो आप किसी पे depend नहीं कर पा रहते, कहीं ना कहीं वो dependency आप इस इंसान पे दिखा सकते हो, the best part is, कि आप दोनों जो couple रहोगे, उसमें बहुत जादा wisdom है, वो भी बहुत knowledgeable है, आप भी बहुत knowledgeable हो, वो भी adjusting है, आप भी adjusting हो, हाँ, यह हो सकता है कि वो थोड़े आप से जादा controlling हो, क्योंकि आपका जो nature है, वो कहीं ना कहीं soft power है, और उनका थोड़ा controlling nature हो सकता है, but the thing is, कि यह वो time है, see, 21st century में तो ऐसा होता नहीं है, कि आप अपने softer side को किसी को दिखाओ, और वो इनसान उस softer side की respect करे, okay, मगर हाँ, आपके साथ अभी जो situation है, उसमें आप अपने weaknesses, अपने soft nature को, अपने hidden चीज़ों को भी reveal कर सकते हो, और वो आपको इन सारे चीज़ों के लिए जज नहीं करेंगे, कह कहीं नहीं हो सकता है, कि वो आपकी इस नीचर के वज़े से, आपके compassionate nature के वज़े से, आपके पास खिचे चले आए, okay, तो यह बहुत positive love spread है, जो मैंने इधर किया है, और यह जो changes आपके लाइफ में आएंगी, तो अभी सहीं आप कहीं आपको अगर problems में फसे हुए हो, तो problems से अपने आपको थोड़ा निकालना शुरू करो, so that आप आने वाले change को happily accept कर सको, और उसके लिए adaptable रह सको, अगर आप अल्रेडी एक relationship में हो, और अगर मेरी reading आपकी resonate कर रही है, इस current relationship से, तो trust me, this person is your soulmate, okay, अपने feel किया होगा, अगर वो खुछ सोचते हैं, आपको कही कही ना कहीं से पता चल जाता है, उनके कॉल आने से पहले आपको पता होता है, वो कॉल करने वाले है, उनके दुखी होने से पहले आपको पता होता है, कि उनका mood खराब है, okay, तो यह kind of connection है, क्योंकि यह general reading है, इसलिए में सारे बंदों की possibility बता रही हूं, each and every person की possibility बता रही तो one more thing is there, that कहीं ना कहीं, आप लोग अगर married हो, और आपको लगए आप अपने husband के लिए सुन रहे हो, तो congratulations, you are in a very happy relationship, एक अच्छा relationship है आप लोग का, और अगर आप इन सारे criteria's पर फिल करते हो, कि आप open up कर सकते हो, rely कर सकते हो, अपना nature दिखा सकते हो, अपना softer side दिखा सक you can also enjoy the very good and harmonious life ahead, बहुत happiness आप अपने life में आते होए देखोगे, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए अभी change होगी, और अपर growth बहुत ही amazing होगा, पास्ट में अगर लोगों के साथ आपका बहुत अच्छा relationship नहीं चला है, या कुछ issues होई है, या पास्ट relationship से निकल रहे हो, तो I would suggest you that it's high time कि अब आप थोड़ा quickly इस पूरे situation से निकलने की कोशिश कीज़े, क्योंकि हमें कुछ नया अपने life में लाने के लिए उस जगा के लिए space बनानी पड़ती है, तो अगर वो space आप कही ना कहीं से empty नहीं करते हो और अपने past relationship के baggage में ही कोहीं लेके चलते हो, त अब ये change अपने full power के साथ नहीं आ पाएगा, तो अगर आप किसी toxic relationship में हो, किसी कोई issue है आपके life में, कोई problems चल रही है, कुछ ऐसा है जो आपको आपको पसंद नहीं आ रहा है, किसी चीज़ से आप heal करने की कोशिश कर रहे हो, तो अभी आपको ज़रूरी है कि rapidly उस healing process से निकलो, क्योंकि बहुत ज़्यादा energy आपके अंदर upcoming time में flow करने वाली है, अब जो stability जिसे आप search कर रहे थे, trust me, ये change जैसे ही आएगा, उसके बाद आप ये stability अपने life में कहीं न कहीं महसूस करोगे, कहीं न कहीं आप देखोगे कि आपकी life problems से निकल के stability के तरफ जारी है, और stability के बाद change आएगा और change के बाद love, और इस love पे आप count कर सकोगे, सबसे अची बात ये है, अभी तो चलो करोना है and quarantine चल रहा है, तो quarantine में तो हम लोग कहीं घूमने नहीं जा सकते, बट हाँ जब करोना खतम हो जाएगा, तो आप अपने healing के लिए कहीं घूमने भी जा सकत हो, meanwhile अगर आप मेरे से पूछते हो, कि क्या करना चाहिए, जिससे हमारी healing fast हो जाए, तो बहुत सारे prayers होते हैं, अगर आप जानते हो कि healing के क्या prayers हैं, अगर आपको आपके specific problems पता हैं, तो आप उससे prayer कर सकते हो, और उससे भी आपको heal होने में बहुत मदद मिलेगे, ओके अ आने वाली हैं, तो trust me, आने वाले time में आपके life में अच्छी चीजें आएंगी, क्योंकि अब आपको वो past वाली चीजें, past में छोड़ देनी चाहिए, और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है, कि आपके spirit guides भी, आपके angels, आपके higher guardians, आपको help करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपके higher angels, आपके higher angels, आपके क्या कहना चाहते हैं, या क्या message convey करना चाहते हैं, बट हाँ, अब जो time है, वो अपने आपको सुनने का है, अपने आपके लिए guidance बनने का है, क्योंकि trust me, change is coming, and a positive change is coming, and I'm very happy for that, तो अभी दो चीज़ जो सबसे सादा important है, कि इसे पहले कि आप positions change करो life में, इससे पहले कि आप कुछ नहीं चीज़ों का adjust करो अपने life में, heal, heal yourself like anything, negative energy अपने around से दूर हटाईए, positive energy को अपने life में channelize करने की कोशिश करें, तो यह चीज़े हैं, और of course बहुत जादा energy अभी आपके life में आएगी, बहुत positive energy आएगी, आप देखोगे कि उन हाई हाई रहेगा, okay, कही नहीं आपका जो attachment है उनके साथ वह बहुत जादा हाई रहेगा, बहुत सारे जो doubts हैं वह life के आपके clear होने लगेंगे, and he'll act like a god to you, okay, he or she will act like a god to you, they will help you in, actually they'll help you in so many things, शायद जो अभी तक आपकी कोई help नहीं कर रहा था, वो यह time आ चुका है, क्योंकि एक बंदे को बहुत जादा ज़रूरत होती है, मैंने देखा है, okay, we need love, all of us, कोई भी ऐसा इंसान नहीं है, जिसे love की ज़रूरत नहीं है, तो it's a high time कि love आपके door के knock करने वाला है, तो knock करने के लिए past की negativity को कहीं दीजे, tata, bye-bye, और आप कर लीजे heal, और heal करने के ब बहुत ही amazing होगा, बहुत ही जादा amazing होगा, आप मेरा यकीन मानो, तो यह situation है, within an year, एक average time में आपको बता रही हूँ, कि within a year आपके life में true love आने वाला है, okay, और अभी जितने situations एक दूसरे के साथ नहीं बैट रहते, सारी चीजें आप ही कर रहते, तो trust me, that person will help you to grow, and you will help them to grow, यह balance है, आप समझो कि जिस तरीके से आपने तराजों को देखा है, जब दोनों साइट पर बराबर की चीजें रखी होती है, तो लोग एक दूसरे को balance करते है, तो दो wisdom वाले बंदे जब साथ मिलेंगे, तो एक दूसरे को balance करेंगे, और यहाँ पर physical love, emotional love, mental connection, बहुत सारी हैं, जो automatically आपके relationship में flow करेंगी, और आपको बहुत ही अच्छा महसूस कराएंगे, आपको अभी तक जो कभी-कभी unwanted लगा है, यह कभी-कभी relationship में expectation था, फिर भी वहां से वो expectations पूरी नहीं हुई, तो यह सारे जो issues आपके साथ past में मुझे दिखे, वो कहीं ना कहीं आप उस स्टार्टिंग में प्रॉब्लम्स जादा आएं, किसी भी negative situation से निकलने में या healing करने में, सबसे जादा मुझकिल यह चीज होती है कि स्टार्टिंग जो होता है वो बहुत जादा difficult होता है, तो स्टार्टिंग आपको थोड़ी difficulties आएंगे बट उस difficulties से आपको डरना नहीं है और धीरे धीरे करके इस पूरे प्रॉब्लम से निकल जाना है, तो अब जो tough time था ना वो खतम हो रहा है, good time आ रहा है, and ace of wands, new beginnings, new startings, कुछ बहुत सारी energy के साथ, तो यह एक amazing sign है, जो दिखाता है कि बहुत ही sensual love होगा, okay, बहुत ही sensual love होगा, sexuality होगी, और amazing सा एक relationship होगा आप दोनों के बीच में, जिसको आप लोग understand कर सकोगे, okay, तो यह love reading में आना यह बहुत ही अच्छा omen हम लोग मानते हैं, okay, क्योंकि new chapter शुरू होगा life का, new amazing changes आएंगे, जो अच्छी होगी, आप लोग हो सकता है कि एक साथ live in करने लगो, साथ में रहने लगो, and you might even end up marrying each other, मतलब एक दूसरे से शादी भी कर सकते हो, okay, तो यह सारा situation यहाँ पे मुझे नजर आ रहा है, और अगर आप single हो, तो let me tell you, कि possibility है, कि जिस इस इंसान पा आप life करते हो, वो आपके पास आए, तो this is the whole soul situation going on for the red pile people, to red pile people, good news is coming your way, so get up, of course true love is coming your way, तो यह बहुत ही अच्छा और amazing omen है, बहुत ही अच्छी reading आप लोगों के लिए आई है, तो हम लोगों ने red pile वाले लोगों के लिए reading complete कर ली है, तो देखते हैं कि next pile, that is blue pile वाले लोगों के लिए क्या आता है, okay, तो मुझे लग रहा है कि blue pile वाले लोगों ने कहीं न कहीं किसी ऐसे इनसान के बारे में सोचा है, जिसे वो जानते हैं, या जिसके बारे में वो ख़वर रखते हैं, तो यह सी general reading है, तो जरूरी नहीं है कि आप भी जानते हो, बढ़ हाँ, बहुत सारे लोग यहाँ पे होंगे, जो जानते हैं, और यह reading बस इसलिए देखने आये हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि तता नहीं वो हमारा true love है या नी, तो of course, उनके साथ रहे कि आपको बहु पा रहे हो, चीज़ें आपके फॉर में काम कर रही है, आपका work life सुधर रहा है, तो true love is actually यहाँ पे एक problem है blue pile वाले लोग, तो इतना जादा रहे मत होई है, मैं आपको थोड़ा explain कर देती हूं कि क्या problem है, क्या हो रहा है, कैसे चीज़ें होंगी और क्या क्या होगा, मैं आ यहाँ पे problem यह है blue pile वाले लोग कि, see, आपके लाइफ में true love तो आएगा, हाँ, थोड़ा time है, I can expect कि one year से भी आप लोगों को जादा लग जाए, किनी के लिए one year से जादा होगा, किनी के लिए six months के बाद कोई मिल सकता है, बट यहाँ पे blue pile वाले लोग आपके साथ एक problem य तो अगर कोई ऐसा है जिसे आप जानते हो या जिसमें आपको शक है कि यह इंसान भी मुझे लाइक करता है, okay, तो mind की जो duality है, जो दो thoughts चल रहे हैं, अलग अलग and different ones, तो उस duality को थोड़ा खतम कीजे, क्योंकि कहीं ना कहीं हो सकता है कि आप इस duality के वज़े से उनको exactly pinpoint नहीं कर पा रहे हो कि कौन है, okay, but हाँ, क्योंकि वो आपके in and around ही है, तो कुछ लोगों के लिए six months में भी मिल जाएंगे, कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है कि आने वाले time में मिले, एक साल के बाद, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा जो time period है, वो मुझे लंबा नज़ तो यहाँ पे एक चीज है, तो अभी आपको सबसे जादा क्या करने की जरूरत है वो यह है कि थोड़ा अपने inner self पे थोड़ा अपने उपर एक भर भरोसा करके देखे, शायद आपको अंदर से ही जवाब मिले कि आप उनको जानते क्योंकि हाँ, ब्लू पाइल वाले and that person I'm telling you is a very emotional person, very very emotional person, इस इनसान को लोगों ने अपने लाइफ में बहुत दुख दिया है, इसलिए अब यह इनसान अपने emotions को छुपाता है और इन्हें पता है कि लाइफ में pain मिलना कैसा लगता है, इसलिए यह और लोगों को जो pain में होते हैं, जो problems में होते हैं, उनको help क करने की कोशिश करते हैं, तो कहीं न कहीं यह इनसान अब आपके around ही है, आपके आजू-बाजू है, बस आपको find out करना है, और find out करने के लिए पारीक नजर, energy, effort and समझदारी, इन सारी चीजों की आपको जरूरत पड़ेगी, लेट मी टेल यू, उस इनसान का willpower बहुत साथ छोड़ दियाओ का फिर भी वह अकेले आगे बढ़ते रहे, अपने dedication को लेके, अपने चीजों को लेकर के, किनी ने उनका रास्ता रोकने की भी कोशिश की होगी, बट वह रुके नहीं, and they kept working towards their goal and ambition, तो आपके mind में कोई एक ऐसा इंसान अगर आता है, तो आप मुझे बताओ कि कौन है वो, and possibility है, बहुत सारे लोगों के लिए आते, कि वही एक इनसान है, जो आपको बहुत जादा मतलब पसंद करता है, और शायद आपका true love है, मतलब शायद नहीं, आपका true love है, और आप उस इनसान पे rely कर सकते हो, तो ये इनसान खुद बहुत ठोकरे घा च चीजें हैं, तो आप बहुत जादा busy हो, बहुत सारी चीजों में, बहुत सारी चीजें आपके life में, बहुत rapidly, बहुत fastly, कहीं न कहीं चल रही है, जिनको आप किसी तरीके से manage करने की कोशिश कर रहे हो, आपको बहुत सारा progress अभी अपने life में करना है, बहुत सारे लोग य तो यहां पर आपको आज से थोड़ा search करने की कोशिश कीजें कि कौन है वो इनसान जो आपके around हो करके आपको खुशी देता है, और लोगों की help करता है, अपने emotions को सबसे उपर नहीं रखता है, और औरों की emotions की care करता है, careful approach है, सोच समझ के चलता है, लोगों ने इसकी she is only and only helpful, and trust me, वो उपर से सक्त नजर आते हैं, बट अंदर से they are very very soft hearted, okay, बट कहीं न कहीं उन्होंने अपने उपर एक परदा डाल रखा है, काम का, और strict रहने का, ताकि उनके emotional level तेक कोई पहुची ना पाए, उन्होंने अपने side में एक wall बना ली है, और wall को के वज़े से आप उनको नहीं देख पा रहे होगे, और कहीं न कहीं आप भी बहुत जादा dreamy world में हो, मतलब आप बहुत जादा ambitious हो चीज़ों को ले करके, जिसके वज़े से आपका जो focus है, love life पे वो जाहीं नहीं रहा है, तो love life पे अभी आपको focus करने की जरूरत है, negative और positive दोनों और positive चीज़ों को guess कर पाते हो, और analyze कर पाते हो, क्या चीज़े हैं, कैसी हैं, आगे जाके कैसी होगी, तो आपका higher self, आपका intuition है, वो बहुत जादा strong है, तो dig inside, think inside, सूचिए, introspect कीज़े, and take out the person, कौन है वो, जो आपके in and around होते हुए भी आपके सामने नहीं आ रहा है, कही ना कहीं वो इनसान एक वेल के पीछे है, एक निकाब के पीछे है, जिसमें की एक उनका जो नेचर है, वो strong नेचर है, और दूसरा उनका जो नेचर है, वो hard-working नेचर है, and very positive by nature, very helpful by nature, बहुत positivity है, okay, and at the same time, ये इनसान की जब आप करीब जाओगे, तब आपको पता चल जब यही रीजन है कि वो इतना help करते हैं लोगों को, और कहीं न कहीं उन्हें ही चीजे, I think they are at a very good financial position, financially बहुत stable है, socially stable है, but और अभी इनके life में progress है, और जादा जादा progress इनके life में लिखा है, अभी और जादा इनको grow करना है, अभी तो इनका बस start हुआ है growth, अभी जो growth है, इनका और बढ़ेगा, और उपर जाएगा, और आगे जाएगा, तो इस पूरे situation में आपको जरूरत है कि आप थोड़ा careful रहें कि कौन एक ऐसा इंसान है जो आपके in and around रहता है, क्योंकि वो आपके कहीं न कहीं, आस पास में, office में, college में, institution में, coaching में आपने देखा होगा, क कैसे भी, कैसे भी, कैसे भी, सिंकल लोग ने भी देखा होगा, कि office में, यह कहीं भी, जहां पे आपका उठना बैठना है, उस पूरे situation में वो आपके इर्द गिर्द रहे हैं, बट फिर भी आप लोगों का सामना कभी आमने सामने नहीं हो पाया है, क्योंकि उन्होंने एक बना लिया है, और आपने एक ड्रीम बना लिया है, और दोनों अपने अपने दुनिया से जो बाउंडरी है, उसको क्रॉस नहीं करना चाहते है, एक बार्डर बना लिया है, जिसमें कि कि किसी को ना आने देते हैं, ना रहने देते हैं, तो अफकोर्स, थोड़ा प्रकॉश अपने work पे at times जादा हो सकता है क्योंकि इन्होंने बहुत मुश्किल से चीजने अचीज़ की है मैंने आपको पहले भी बताया मैं आपको अगेन बता ली हूँ कि कभी एक life में ऐसा भी time आया था इनके जब सबने इनका साथ छोड़ दिया था तब यह बस अपने समझ से अपने जिन्दीगी को यहां तक ले करके आए है और अपने जिन्दीगी को आज जो इनोंने stable बनाया है वो कहीं न कहीं अपने effort से है अपने मेहनत से है अपनी चीजों से तो यह सारा situation मुझे यहां पे थोड़ा नजर आ रहा है यह चीजे मुझे यहां पे नजर आ रही है तो अब आपको थोड़ा एक free fly type का situation में जाना चाहिए और आपको ना मतलब एक कहते हैं bird's view bird's view जो होता है उसमें हर एक चीज नजर आ जाती है तो लोग जो आपके around हैं उन पे एक bird view रखने की कोशिश करें देखने की कोशिश करें की कौन है पूरा एक wider horizon में जाकर के सोचें की कौन कौन हो सकता है किस किन लोगों के possibility है और यहां मुझे इस relationship में physical attraction से जादा emotional connect नजर आ रहा है कहीं ना कहीं आप लोग दूसरे से बहुत जादा connect कर पाओगे और यह इनसान जब आपके life में आएंगे तो आपके career के लिए भी अच्छा होगा आपके personal growth के लिए भी अच्छा होगा और आपका जो एक डर है mind में कि अगर किसी ने मुझे छोड़ दिया किसीने मुझे बहुत जादा dominate करने की कोशिश की तो जी नहीं है बिल्कुल भी वैसे नहीं होगे soft nature है kind hearted है बहुत प्यार से बात करते हैं ऐसे लोगों को आप बहुत जादा गुसा करते हुए नहीं देखोगे until or unless वो गुसा किसी काम का हो unnecessary aggression नहीं होता इन लोगों में life में बहुत कम age में stability मिल जाती है तो यह पूरा situation है जिसमें आप लोग साथ में grow करोगे अब इनके past में कुछ problems मुझे नजर आ रही है जिसको इन्होंने conquer कर लिया इनको कोई फरक नहीं है कि वो चीज़ें होई वो इस चीज़ को कहीं न कहीं उन्होंने एक रखा है brain में दिमाग में रखा है बट उसे एफेक्ट नहीं होता है यह अच्छे के लिए अच्छे हैं बुरे के लिए बुरे हैं तो इस टाइप का situation है और बुरे लोगों पे कभी-कभी इनका जो गुस्सा है वो डिरेक्ट निकलता है कोई गुमाफिरा के नहीं निकलता क्योंकि यह hard work में believe करते हैं यह clear रहने में believe करते हैं और चीज़ों को वैसे ही express करना चाहते हैं जैसे जैसे चीज़ें हैं क्योंकि यह help करते हैं लोगों को आगे बढ़ने में मदद करते हैं आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगे and he or she will be an amazing person बहुत जादा caring होंगे बहुत amazing होंगे और आपके life में बहुत सारे happiness को यह ले करके आएंगे बहुत सारे happiness तो अब जो इन्होंने वेल अपने around बनाया है एक water जो अपने around बनाई है वाल बनाया है उसको आप गिराएं और आप दोनों कोशिश करें कि एक नए relationship को look forward करें तो यह बहुत ही amazing amazing connection और amazing relationship आपको अपने life में मिलेगा और जो भी partner है आपका जो भी person आपको मिलने वाले है true love में वो मैं आपको बता देती हूँ कि आपको बहुत equally treat करेंगे बहुत आपको pamper करेंगे आपकी छोटी छोटी बातों का खयाल रखना आपके secrets को अपने तक रखना आपकी चीजों को सम्हाल के रखना बहुत जादा यह balancing power इनका बहुत जादा है बहुत जादा अगर आप लोग में लड़ाई हो भी जाएगी तो कहीं न कहीं यह उस चीज को balance करेंगे और हाँ मतल जलेगा विकोज अगर आप उन्हें देख के हस दोगे या उन्हें मनाने की कोशिश करोगे तो वह मान जाएंगे तो ओवरॉल बहुत ही amazing सा relationship मुझे आप लोगों के लिए नजर आ रहा है blue pile वाले लोग तो congratulations I hope कि जतना time period मैंने बताया है उतने time में वह आपके पास आ तो यह हो गया हमारे blue pile की reading पसंद आया गए आपको मेरी reading तो please like करें subscribe करें तो देखते हैं next black pile के लिए क्या आता है तो यह आ गया हमारा black pile तो black pile वाले लोग मुझे लगता है कि आप तो already कहीं बहुत बुरी तरीके से फसे हुए हो कहीं already जो situations है life में वो बहुत amazing नहीं चल रही हैं और आप जिसके emotionally dependent हो वो इनसान आपको बहुत ज़ादा दुख दे रहा है love में बहुत ज़ादा वो परिशान है खुद से और situations से और चीजों से और आपको भी बहुत ज़ादा परिशान कर रहे हैं कहीं नहीं चोटी बातों पर गुसा करना और यह सारी चीज़ें होना आपका क्या नहीं करना आपके छीज़ें नहीं करना दो कई और सौच दिखाना कि देखो मैंने ये भी किया आपके लिए वो भी किया आगे बढ़के इनहीं के साइड जारे हो यह आपका एक ऐसा सा सीचुएशन होगा जिसमें आप टक्रा जाओगे और आप समझ सकते हो कि आपका जो ग्रोथ है वो पूरी तरीके से रुक जाएगा तो black pile वाले लोग सबसे पहले तो जिस toxic relationship में आप हो existing उससे आप निकलने की कोशिश करो निकलना इतना easy नहीं है बहुत मुश्किल है क्योंकि relationship ने आपके जो पुझे situation को कहीं न कहीं खराब कर दिया है अब यह उन लोग उसी जेनरल रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं है कि आ negativity और अपने mind के negative thoughts से दूर रहने की कोशिश करें तो कहीं न कहीं अगर आप इस relationship में आगे बढ़ते रहें तो आपका एक collision होगा और वो collision आपके personal life को बहुत ही hamper करेगा क्योंकि आप अभी जिस total या तो अगर आपका अभी just separation हुआ है और आप ये वीडियो देख रहे हो मतलब हो गया एक दो महीना time हो गया separation हो आप ये वीडियो देख रहे हो तो हो सकता है कहीं न कहीं आप अपने past energy में फसे हुए हो पास्ट का जो आपका relationship था जो bad experience relationship था आप उसमें कहीं न कहीं overall फसे हुए हो और उससे आप निकलने ही पा रहे हो आप निकलना चाहते हो बट जैसे कहते हैं ना कि जो चड़िया उड़ना चाहती है बट पंक काट दिये गया है उस type का आपका situation हो गया है आप मो भी नहीं कर तो अभी सबसे ज़रूरी है कि आप अपने पास्ट पे अपने painful experiences पे अपने और गलत चीजें जो आपको दुख देती हैं उन पर focus करना बंद करें और एक mature इंसान की तरह act करें जिस तरीके से एक mature इंसान को पता होता है कि दुख है तो वो change होगा सुख है तो वो भी कभी अभी चला जाएगा तो उस तरीके का अभी आपको positive रहने की जरूरत बहुत जादा है हाँ difficult है आपके लिए situations उस पुरे past trauma से निकलना difficult है बट आप counselor की help ले सकते हो आप healers की help ले सकते हो आप मेरी help ले सकते हो तो we can help you with coming out of your bad phase of life जैसे आप इस चीज को पीछे छोड़ दे जैसे आप इस relationship के expectation को या अपने current life के expectations को फुल्फिल नहीं होई है तो यह जैसे आप पीछे छोड़ते हो तब आपके true love के आपके life में आने का chances है और यह एकनम sudden है तो black pile वाले लोग एक चीज तो आपके साथ बुरी है कि आपका current situation चल रहा है वो बहुत ही painful है या बहुत ह जैसे आप अब जैस निकले हो या निकलने के कोशिश करे हो बट आने वाले time में trust me there is a lot of positivity there is a lot of good news coming your way बट उसके लिए पहले negative energy को खतम करें उसके लिए पहले negative energy को destroy करें अगर आप अपने past experiences पे count कर भी रहे हो तो कहीं ना कहीं सही है कि आपको ऐसा लग रहा है कि आप अपने experiences के वज़े से count कर रहे हो और आप अपने मर्जी के वज़े से count कर रहे हो इसमें और किसी का कोई say नहीं है बट है as a guide as a person who reads tarot for you every day मेरा तो एक say है ना आप लोगों के ओपर तो मैं आपको एक और कहूंगी कि अपने trauma से बाहर निकलने के लिए थोड़ा रिल करें चीज़ों को अनलाइस करें इंट्रोगेट करें अभी अगर आप फिर भी उन्ही सारी चीज़ों में फसे रहोगे तो जो सदन पॉजिटिव चेंज है वो कहीं नहीं नहीं आएंड़ क्योंकि आपके लाइफ में जो भी गुद आने वाली है वो इदम सदनली आने वा कहीं फसे होने का मतलब यह होता है कि negative energy बहुत जादा तेजी से आपके relationship को capture कर रखा है जिसके वज़े से आप लोग एक full-fledged happy relationship में नहीं हो और जो भी आपके partner true love है वो एकदम all of a sudden अप्यूर करेंगे वर्क प्लेस में उनके अप्यूर होने के chances बहुत हाई है किसी ऐसे ज आपने देखा होगा office में लोग बहुत time पे अधर स उधर जाते हैं अधर स उधर जाते हैं तो आप देख रहा है कितना जादा movement है जो आसे किसी movement वाले जगे पे जैसे religious places हो गया है वहां पे दिन पर लोगों का आना जाना बना रहता है तो of course quarantine में आप किसी movement वाले प्लेस पे मत चले जाना अपना true love खोजने के लिए take some time ऐसे थोड़ा time तो भी आपको लगेगा no less than at least मुझे लगता है कि शायद आपको one two three years लग जाए या किने किने को next fifth month में भी यह partner मिल सकता है तो of course जो आपका past relationship है वो आपका connection है ज़रूर बड़ टॉक्जिक है वो टूत नहीं रहा है negative energy के वज़े से negative energy heal करेगी और यह सारी चीज़ा सही हो जाएंगी यह सारी चीज़ा है आपकी settle होने लगेगे तो यह चीज है और at the same time जो आपके partner रहेंगे जो आपके partner आपके नए love होते हैं वो आपको लेके बहुत जादा पोजसिव होंगे कहीं ना कहीं क्योंकि आपका नेचर मुझे थोड़ा चंचल सा नज़र आ रहा है थोड़ा joyful नेचर है बहुत जादा सीरिस्निस चीज़ों को लेके आप में तब तक महीं आती है जब तक कि आप बहुत दुख में ना चले जाते हो अधरवाइज आप प्योर हाटेड हो क्रिस्टल क्लियर दिल है आपका आगे बढ़ना जानते हो चीजों को आगे तक लेके जाना जानते हो लोग आपके साथ गलत करते भी है तो सामने साथ दुख देते भी है तो भी आप उनके लिए सपोर्ट करते हो तो अब आपको एक प्रोटेक्ट करेगा इस टाइप के लोगों पाप बता सकते हैं कि हा मेरे एक्स वॉइफेंड या एक्स गर्रफेंड ने मुझे परेशान किया है क्योंकि यह पार्टनर इस गोई तो इस ट्रीम ली एक्स्ट्रीम ली नॉलिजब एक ऐसा इंसान जो कभी किसी के दूसरे क कि दिये हुए पर कुछ नहीं करता है राधर सब कुछ अपना बिल्ड करता है और जब अपना बिल्ड करता है तब ही उस पर प्राउद पूल रहता है बहुत चेंज़ आए हैं के लाइफ में बहुत लोग आए बहुत लोग गए बहुत लोग उने स्टाइंड दिया बहु तो अगर आप से तयार कर लेते हैं तो यह कोशिश करेंगे कि कमिटमेंट को आगे मैरज तक ले जाए यह पहले स्टार्टिंग में बहुत एजी कमिटमेंट नहीं लेंगे यह और लवर्स की तरह नहीं है कि आज मिले कल I love you person मुझसे शादी करोगी something like that यह हर चीज में टाइम लेंगे लेकिन जब भी यह conclusion पहुंचेंगे तब आप देखोगे कि इनका जो conclusive decision है वो कहीं नहीं उसके साथ stand करेंगे एक बार अगर इनोंने आपको कह दिया कि यह आप से शादी करेंगे तो जरूर ही जरूर करेंगे मतलब कहीं न कहीं यह सल्मान कान की तरह हैं कि एक बार जो मैंने commitment कर दी फिर मैं खुद की भी नहीं सुनता उस type की तो कहीं न कहीं एक बार यह commitment कर देंगे तो he or she will stay in the relationship और commitment आपको easily नहीं मिलेगा time लगेगा but do not worry for that और आप लोग साथ में काम भी कर सकते हो ऐसा possibility है कि आप लोग सें जगे पे काम करो ऐसी भी possibility है कि आप लोग all together अपने home land को छोड़ के कहीं और settle करो किसी दूर के जगह पे settle करो and of course आपके marriage के भी chances जो हैं वो बहुत high है बहुत amazingly high है and positive है और एक बार यह अशादी के लिए अगर आप लोग look forward करते हो तो मुझे लगता है कि हाँ family में भी आप लोगों के ज़्यादा issue नहीं होगा तो अभी आपको अपने past baggages को side रखना है और new के लिए start करना है half of your reading is somewhere being affected by your past feelings, present feelings about past emotions तो आप देख रहो कितना mess इसा है तो यह mess को आप ठाके throw it out of the window and the thing is कि अब आपको यह चीज़ याद रखनी है कि mind के mess को हटाईए और new relationship के लिए get up कीज़े somebody to care for somebody जो आपका care करेगा somebody जो आपके लिए चीज़ें करेगा और आपको हर time struggle नहीं करते रहना पड़ेगा हर time आपको अपना bubbly nature side रखके maturely नहीं act करना पड़ेगा आप नहीं हो सकते हो मतलब आप ऐसे space को enjoy कर सकते हो जहांपे कि आपको freedom होगी अपनी चीज़ें बोलने की अपनी चीज़ें करने की and a lot of great things will come your way तो of course black pile के लोग मैंने आपकी reading कर दी है complete अगर आपको मेरी reading आती है पसंद तो do like, share and subscribe my channel personal readings के details screen पर दिये हुए है अगर आप मुझसे personal reading लेना चाहते हो तो आप मुझे contact करो अगर आप general reading सुनते हो तो general readings are meant for a lot number of people तो of course अगर आपसे resonate करती है तो good अगर आपसे नहीं resonate करती है तो दुखी नहीं होना मेरे बहुत सारे videos है आप उनमें से जाके कोई साथ भी video देख सकते हो तो अभी के लिए नमस्ते बबाई, take care and see you again stay home, stay safe do not go out अगर आपको मेरे कोई help चाहिए personal reading चाहिए तो details दिया हो है email address नीचे description box में है वहाँ से भी जाके देख सकते हो बबाई, take care